नमस्कार। सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। यहाँ पे एक चीज बहुत अच्छी है आपकी हथेली में, उस चीज को देखते हैं और वर्तमान में एक विष योग बन रहा रखा है जो आपको बहुत ज़्यादा तंग कर रहा है, परेशान कर रहा है और जो आंतरिक खुशियां हैं उनको खराब कर रहा है और कहीं ना कहीं जीवन से खुशहाली को निकाल रहा है। और एक बात और दिखाई दे रही है इसमें कि कितना भी आप पाठ पूजा कर लें लेकिन आपको इष्ट कृपा नहीं मिल पा रही है। ये आपकी हथेली में एक्चुअल रूप में है और ये पूरे परिवार पर आपका प्रभाव दे रहा है, चाहे आपके पिताजी हों, आपकी माताजी हों, या जो है आप हों, या आपकी धर्मपत्नी हो, सब पे ये प्रभाव दे रहा है। तो इसको ठीक कैसे किया जाए ये भी बताऊंगा। सबसे पहले चलते हैं आपकी केतु पे और उसके बाद आपके इष्ट ग्रह को देखते हैं क्या होने वाला है। यहाँ पे देखेंगे ये स्थान केतु का है। केतु मतलब आपके कलेक्टिव कर्माज। केतु ही व्यक्ति को जन्म देता है। व्यक्ति का जन्म लेने का कारण उसके कलेक्टिव कर्माज ही होते हैं। इसमें आप देखेंगे ये पहली जो रेखा है यहाँ पे, ये रेखा कहीं ना कहीं जो है आप देखेंगे एक स्वच्छंद नहीं है और ये रेखा है आपकी स्वास्थ्य की रेखा, आपकी आरोग्य की रेखा और आपकी तंदुरुस्ती की रेखा। कहीं ना कहीं चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, आरोग्य का मामला हो और तंदुरुस्ती का मामला हो, ये जीवन काल के चालीसवें वर्ष तक थोड़ा सा आपको जो है परेशान रखेगी। आपको कहीं ना कहीं जो है अपने स्वास्थ्य का, अपने आरोग्य का और अपनी तंदुरुस्ती का चालीसवें वर्ष तक ध्यान रखना पड़ेगा। अब ये कोई क्रिटिकल प्रॉब्लम नहीं दे रहा है, ठीक है ना, हल्की दे रहा है, आंतरिक दे रहा है, लेकिन दे रहा है, चाहे मानसिक हो, मानसिक तनाव हो, चाहे उलझने हो। कई बार जीवन पूरी तरह से उलझन में आ जाता है, दुविधा में आ जाता है, कन्फ्यूजन में आ जाता है और जो आपकी निर्णय लेने की ताकत है उसको भी ये छीण करता है।
कई बार आप सही से डिसीजन नहीं ले पाते होंगे कि वास्तव में करना क्या चाहिए और किस तरफ हमें जाना चाहिए, ये उस चीज़ को भी दिखाता है। स्वास्थ्य ही से संबंधित सारी चीज़ें हैं ये। तो आपको इसके लिए मैं सबसे अच्छा उपाय दूंगा जो पूरे मानसिक तौर पे, शारीरिक तौर पे आपको बेहतरीन स्थिति में पहुंचाए। दो चीज़ें हैं बहुत परफेक्ट हैं, मन से करिएगा और अपनी ड्यूटी समझ के करिएगा। समय पे उठना, समय पे इन चीज़ों को करना, और वो चीज़ प्रैक्टिकल रूप में क्रियाएं हैं, प्रकृति से जुड़ी हुई हैं, लेकिन आपको जीवन की ऐसी ऊंचाइयों पे पहुंचाएगी जिसको शायद आपने कभी सोचा होगा। लेकिन करने के ऊपर बात है कि आप उन चीज़ों को किस प्रकार से करते हैं और किस प्रकार से उसका फायदा लेते हैं। वो क्रियाएं हैं दिव्य सूर्य क्रिया और दिव्य योग ध्यान क्रिया, दोनों ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूँ, ठीक है। दूसरी अगर हम यहाँ पे देखेंगे जो अच्छी रेखा बन रही है, ये रेखा है आपकी धन और संपत्ति की रेखा। ये रेखा आपके करियर और धन की रेखा से संबंध रखती है, ठीक है ना। और यहाँ पे ये रेखा तो अच्छी स्थिति में आ रही है, इसका मतलब है कि भाग्य तो बहुत अच्छा है आपका, भाग्य में कोई कमी नहीं दिखाई दे रही है। लेकिन अगर हम सही से बात करें तो आपकी करियर और धन की जो रेखा है वो अभी अच्छी नहीं हुई है, और ये अपना वास्तविक फल आपको 41 ईयर से देगी। इकतालीसवें वर्ष से ये सभी चीज़ों में अस्थायित्व तो पूरी तरह से देना शुरू कर लेगी और ठीक पैंतालीसवें वर्ष के आसपास पूरा भाग्योदय हो जाएगा। फिर बुढ़ापा भी बहुत अच्छा निकलेगा। छप्पन वर्ष के बाद शुक्र आपको जो है जीवन में बहुत लग्जरी देगा दोबारा से, तो दो बार भाग्योदय है, ठीक है ना। अब तीसरी रेखा यहाँ पे देखेंगे, कहीं ना कहीं अच्छी स्थिति में धीरे धीरे आ रही है। इसका मतलब है कि यकीनन आपको, क्योंकि हाथ की रेखा छम छमा के बोलती है, बहुत शानदार, एकदम एक्यूरेट। ये क्या कह रही है, आपको आने वाले समय में विशेष करके चालीस के बाद से अपने स्वास्थ्य का, अपने जो है धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का जो सुख है वो मिलेगा ही मिलेगा। अब ये तीन रेखाएं हैं केतु पे, ये स्पष्ट तरीके से बता रही है कि पूर्व जन्म में आपने बहुत उच्च और बहुत पुण्य कर्म किए हैं, जिसकी वजह से आपको पुनः मनुष्य योनि प्राप्त हुई है। आपके पुण्य कर्म और उच्च कर्मों की वजह से पितृलोक में बैठा हुआ आपका जो आदि पुरुष है, आदि पितृ है, उन्होंने आपके कर्मों को देखा और मेरा वंश यहीं पे रुक न जाए, इसलिए आपको मनुष्य योनि में भेजा है।
और आपने मनुष्य योनि में जन्म लिया है। एक बात का ध्यान रखना। दूसरा, ये केतु बता रहा है स्पष्ट तरीके से, जरा ध्यान से सुने क्या बता रहा है ये, कि आप पूर्व जन्म में भी, आपकी हथेली के अनुसार कह रहा हूं, जन्म पत्री नहीं या अंक ज्योतिष नहीं, हथेली के केतु के हिसाब से कह रहा हूं, आप पूर्व जन्म में भी मनुष्य ही थे, मनुष्य ही पैदा हुए हैं, कोई जानवर नहीं थे, कोई मछली नहीं थी, कोई हाथी नहीं थे, कोई स्वान नहीं थे, आप इंसान ही थे और मेल ही थे, मेल ही पैदा हुए हैं। और जिस वंश में आपने जन्म लिया है, इसी वंश के आप जो है कहीं ना कहीं व्यक्ति थे और पांचवी पीढ़ी में आपका जन्म हुआ है। ये बात ध्यान रखिएगा आप। इसलिए आपका डीएनए भी नहीं बदला है, डीएनए भी आपका वही है। चाहे तो आप चेक करा सकते हैं, आपके पूर्वजों से ही आपका डीएनए मिलेगा, इसमें एक परसेंट भी किंतु परंतु नहीं होगा। ये एक बात ध्यान रखिएगा आप। और इसी की वजह से आपको एक अच्छी विद्या भी प्राप्त हो रही है, बहुत शानदार नॉलेज प्राप्त होगा केतु की वजह से। ध्यान रखें, केतु खराब ग्रह माना जाता है ना आम बोलचाल के भाषा में, राहु केतु, लेकिन इसकी वजह से आपको बहुत अच्छा एक रहस्यमय, एक शानदार ज्ञान की प्राप्ति हो रही है, नॉलेज की प्राप्ति हो रही है और उससे आपको बेहतरीन धन की भी प्राप्ति होगी, ये भी बता रहा है ये, ठीक है ना। अब जीवन रेखा देखेंगे तो यहीं पे आ रही है, ठीक। इसका मतलब क्या है? अब पहला जन्म ये जन्म बता दिया है अपने, अब आगे जन्म के लिए ये जीवन रेखा मणिबंध से केतु पे आ रही है, तो क्या बता रही है कि इस जन्म में आपके द्वारा ऐसे कर्म होंगे कि अंत में एक सिद्ध पुरुष की तरह आपको निश्चित रूप से मोक्ष की प्राप्ति होगी, ठीक है ना, मुक्त की प्राप्ति होगी, जिसको जो जीवन का वास्तविक अर्थ है मुक्ति होना, उसकी प्राप्ति होगी। और ये भी बता रहा है कि देखो नव द्वार है हमारे शरीर में, और जब व्यक्ति अंतिम क्षणों में जो है अपने निज धाम को जाता है ना, उस समय अलग-अलग द्वारों से जो है प्राण निकलते हैं। जो दुष्ट मनुष्य होता है ना, उसके नीचे से अपान ग्रह से, ठीक है ना, जहाँ से हम मल निकालते हैं वहाँ से प्राण निकलते हैं। किसी के उससे मूत्र जहाँ से निकलता है वहाँ से प्राण निकलते हैं अंतिम क्षण में। किसी के मुंह से जहाँ से हम खाना खाते हैं, ब्रह्माग्नि, वहाँ से जो है प्राण निकलते हैं। किसी के आंखों से, लेकिन श्रेष्ठ जनों के ब्रह्मरंध्र से निकलते हैं, तालुका के ऊपर से।
ये होता है जीवन रेखा अगर केतु से मिल रही हो, मोक्ष के कारक के ग्रह से मिल रही हो जिसने जन्म दिया है, तो ये दिखाई दे रही है। अब प्रैक्टिकल रूप से बाहर से देखें तो क्या कह रहा है, आप अपने जन्म स्थान से दूर तरक्की करेंगे, जन्म स्थान में रहकर बहुत बड़ी तरक्की नहीं कर पाएंगे, एक सामान्य मनुष्य बन के रह पाएंगे। ये भी स्पष्ट तरीके से ये यहाँ पे बता रहा है। ये हो गया आपकी केतु हो गया मेन था। अब आपका इष्ट देखते हैं, फिर आपके सवाल लेते हैं और पूरी हथेली को देखते हैं यहाँ पे। और जो बहुत बड़ा दोष भी बन रहा है हथेली में, वो दोष जरूर देखें। अब देखिएगा यहाँ पे ये आपकी जो है हृदय की रेखा है, किससे मिल रही है हृदय की रेखा? देवगुरु बृहस्पति से मिल रही है। और देवगुरु बृहस्पति सबसे बड़ा ग्रह है, इससे बड़ा ग्रह किसी, किसी का नहीं है। हृदय रेखा आप, आपके रिश्ते को बताता है, आपके सोचने के ढंग को बताता है, आपकी आयु को बताता है, ठीक है ना, सब कुछ बताता है। इसका मतलब है कि बहुत श्रेष्ठ व्यक्ति हैं आप, सबके लिए सोचने वाले हैं, विद्वान व्यक्ति हैं, तेजस्वी हैं, और जिसको भी प्रेम करते हैं हृदय की गहराई से प्रेम करने वाले व्यक्ति हैं, ठीक है ना। और अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व आपका है, लेकिन स्वाभिमान की भावना भी है, स्वाभिमानी है। स्वाभिमान में कई बार अभिमान का पुट भी आता है, लेकिन उससे कोई दिक्कत नहीं है। पूर्णतः विश्वासी हैं, विश्वास किया जा सकता है, ऐसा व्यक्तित्व है, निर्मल हृदय का व्यक्तित्व। अब ये हृदय रेखा बृहस्पति से, इसका मतलब है चाहे जिस भी प्रकार से हो, चाहे आप व्यापार करें, नौकरी करें, कोई और काम करें, एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करते जाएंगे, इसमें कोई भी जो है दुविधा नहीं है। ठीक, समय आने पे, अब वो समय है चालीस के बाद। ठीक, दूसरी चीज देखिएगा, एक रेखा यहाँ से इस पे मिल रही है और एक विष्णु तिलक यहाँ पे बना रहा है। ये जरा ध्यान से देखिए, विष्णु तिलक। अब विष्णु तिलक का मतलब आपके जो पंच तत्व हैं, पंच महाभूत जिनसे शरीर बना है आपका, फाइव एलिमेंट, आपके जो अष्टाचक्र हैं उसमें भी सात मेजर चक्र, आपकी जो है पांच ज्ञान इंद्रियां हैं, पांच कर्म इंद्रियां हैं, आपके पंच महाकोश हैं, नवद्वार हैं, उनके अनुसार अगर देखा जाए तो भगवान विष्णु आपके इष्ट देव है, आराध्य देव है। जितनी ज़्यादा शरणागति जाएंगे जीवन में उतनी ही दिव्यता और उतनी ही भव्यता की आप प्राप्ति करेंगे, ये स्पष्ट तरीके से है। लेकिन कितना करेंगे? जितना आपका समर्पण रहेगा। अब यहाँ पे एक चीज देखिएगा, एक विष योग बन रहा है, जिसके कारण ये जीवन को नरक की तरफ धकेल रहा है। इसको ठीक करना बहुत जरूरी है। यहाँ पे देखेंगे आप तो आपकी हथेली में बृहस्पति बहुत डाउन है। बृहस्पति का कमजोर होना ठीक नहीं माना जाता है, दुष्ट प्रभाव जीवन पर पड़ते हैं। यहाँ पे देखेंगे आप पूरी हथेली में जाल बना हुआ है, शुक्र बहुत ज़्यादा उभर रहा है और नाड़ी की रेखाएं आपकी हथेली को काट रही हैं और इसका प्रभाव जीवन काल के चालीसवें वर्ष तक पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है स्पष्ट तरीके से। देखिएगा, जब इस प्रकार का गुरु खराब हो जाए सबसे पहले तो जब गुरु खराब होता है तो आपके अंदर चाहे कितनी भी अच्छी नॉलेज हो, कितना भी अच्छा ज्ञान हो, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता है। एक दूसरा, ऐसे में जो है आपका जो वैवाहिक जीवन है उसको लेके चिंताएं बनी रहती है, उसका चरम सुख का भोग व्यक्ति नहीं कर पाता है और संतान को लेके, संतति को लेके ये बहुत ज़्यादा दिक्कतें देता है, चिंताएं रहती हैं। पैतृक संपत्ति अगर किसी की हो तो पैतृक संपत्ति विवाद में फंसने के बहुत ज़्यादा योग बनते हैं, लाभ नहीं मिल पाता है और धन को लेके भी बरकत नहीं आ पाती है। और सभी प्रकार के सुख जो मनुष्य जीवन के लिए चाहिए ही चाहिए उसमें ये कमी देता है और ऐसे लोगों को समय पे सही सलाह देने वाला गुरु नहीं मिलता है और कहीं ना कहीं जीवन में बड़ा संघर्ष करना पड़ता है। कई बार व्यक्ति अपने आप को अकेला महसूस करता है अगर आपका गुरु खराब हो, ये बात जान ले। दूसरा देखिएगा, गुरु खराब हो तो निश्चित तौर पे ये तो है कि धन की दिक्कतें बढ़ जाती हैं, जो मैंने कहा वो बढ़ जाती है। चाहे आप कितना भी पूजा पाठ करते रहो मगर इष्ट कृपा नहीं होती है, ये बात हकीकत है। ऐसे जातकों को जीवन में तरक्की नहीं मिल पाती है। इनकम बढ़ सकती है लेकिन वो इंसान लेवल पार करके दूसरे ऑर्बिट में नहीं जा सकता है। गुरु खराब हो, इस प्रकार से खराब होने बैठ जाए तो लोगों को संभल के चलना चाहिए। डायबिटीज देता है, लीवर की दिक्कतें देता है, कई बार मोटापा बढ़ा देता है, शिथिल बना लेता है। और गुरु खराब हो तो सबसे बड़ी बात है जीवन से खुशहाली निकाल लेता है। ठीक, अब इस गुरु के साथ बल देने वाले यहाँ पे नेगेटिव बल देने वाला ये भी हो, इसको नेगेटिव ऊर्जा कहते हैं। इसका बहुत गहरा प्रभाव व्यक्ति के जीवन पर पड़ता है। क्या होता है कि सबसे पहला प्रभाव इसका आपके मन पे, आपके मस्तिष्क पे पड़ता है। कहीं ना कहीं जीवन में उलझने बहुत ज़्यादा आ जाती है या पूरा जीवन ही उलझन में चला जाता है और व्यक्ति की जो निर्णय लेने की ताकत है वो क्षीण हो जाती है। व्यक्ति सही से डिसीजन नहीं ले पाता है किस तरफ जाना चाहिए और क्या करना चाहिए। दूसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपकी आर्थिक सेहत पे। आर्थिक सेहत में आर्थिक रूप से आप बीमार होना शुरू हो जाते हैं या बरकत आपके जीवन से चली जाती है। तीसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपके रिश्तों पे, खासकर आपका दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, आपका परिवार का रिश्ता और आपका कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियां खड़ी हो जाती हैं। चौथा इसका प्रभाव पड़ता है आपकी सेहत पे, चाहे वो शारीरिक सेहत हो चाहे वो मानसिक सेहत हो, उसमें कहीं ना कहीं जो है अड़चने आ जाती हैं, ठीक है ना। और पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव पड़ता है इसका आपकी डेवलपमेंट पे, आपकी प्रोग्रेस पे। जो आपका सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था वो सफलता का स्तर कहीं ना कहीं गिरने बैठ जाता है, ठीक है ना, माइनस की तरफ आने बैठ जाता है। अब इसमें इस प्रकार की राहु की रेखाएं भी हो तो सबसे पहले ये जीवन की रेखा को काटती है। तो कदम कदम पर मुश्किलों का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। फिर ये कहीं ना कहीं जो है आप देखेंगे एक जीवन रेखा भी ये भी है आपकी, तो ये भी मणिबंध पे पहुंच रही है। करियर और धन की रेखा को काटती है, तो पैसे रुपए को लेके, रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह ये उतार चढ़ाव देता है। मस्तिष्क रेखा को काटना, तनाव की स्थिति, डिप्रेशन की स्थिति देता है ये, और व्यक्ति बहुत ज़्यादा जो है चीज़ों में लगा रहता है। अब ये सारी चीज़ें हैं और शुक्र फूल गया है, इस प्रकार से खराब हो गया। तो जब शुक्र खराब होता है मानसिक परेशानियां देता है, ठीक है ना। व्यक्ति का जीवन संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजरता है। लाख प्रयास करने पर, सारे साधन होने के बावजूद भी सुख नहीं मिलता है, आंतरिक खुशियां निकाल लेता है और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने पे भी अभाव की स्थिति देता है। अब ये क्या है, ये योग क्या है? ये है आपकी हथेली में पितृदोष।
पितृदोष आ गया है, अब इसको कैसे ठीक करें? देखिएगा, किसी भी महीने के अमावस्या को आपको क्या करना है, आपको नहीं, आपकी जो बड़े हैं, पिताजी हैं तो ठीक है, बड़े भाई हैं तो ठीक है, अगर पिताजी हैं और वो अपने कुटुंब में सबसे बड़े हैं, और नहीं तो जो आपके ताऊ वगैरह है उनसे करवा लीजिएगा। आपको क्या करना है, किसी भी महीने के अमावस्या को किसी नदी के किनारे तीर्थ स्थल पे, जैसे हरिद्वार है, हरिद्वार में नारायण शिला है जो उत्तराखंड में है, और भी जगह होगी, जैसे बद्रीनाथ में है जो है ब्रह्म कपाली है, तो वहाँ पे अपने पितरों के निमित्त पितृदोष को खरा ख़त्म करने के लिए आपको नारायण बलि करनी है। किससे करानी है? कर्मकांड विशेषज्ञ पंडित जी से, अपना कुल पुरोहित हो तो बहुत अच्छा। ये जितना जल्दी आप कर सके उतना जल्दी फायदा मिलेगा, नहीं तो आप ऐसी परेशानियों के गर्त में चलते जाएंगे और उबारने वाला कोई नहीं रहेगा। इस बात का ध्यान रखना। दूसरा, कुछ चीज़ें दे रहा हूँ। एक तो वनस्पति स्नान दे रहा हूँ आपको, कुछ समय के लिए विधि विधान से करें, उसकी प्रक्रिया का पालन करें, इससे काफ़ी हद तक नेगेटिव ऊर्जा खत्म हो जाएगी। दूसरा, मैं एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ आपको। तीसरा, मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया आपको दे रहा हूँ। और यहाँ पे जो है सब चीज़ों को एक ही साथ ठीक करने के लिए एक हनुमान जी की साधना दे रहा हूँ। ये चीज़ें आप ज़रूर करें तो आपको बहुत अच्छा लाभ होगा, ठीक है ना। और पितृदोष का उपाय ज़रूर कर लें, इस बात का ध्यान रखें, बिना उसके किए कुछ नहीं होगा। अब चलते हैं, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है लेकिन समझाना बहुत ज़रूरी था। फिर चलते हैं आपके सवालों पे। पहला सवाल है आपका, संतति में विलंब हो रहा है, छः साल में तीन बार तकलीफ हो गई है। अब संतति में विलंब क्यों हो रहा है, मैंने पहले ही वैसे बता दिया है। बृहस्पति खराब है, राहु की स्थिति यहाँ पे आ रही है, नेगेटिव ऊर्जा है और कहीं ना कहीं जो है आपका शुक्र भी खराब है। ये ग्रह खराब है और जब तक इनको ठीक नहीं किया जा सकता है तब तक ये मुश्किलें पैदा करती रहेंगी। अब आपने ठीक लिखा है। दूसरा सवाल, जीवन में स्थायित्व संतुष्टि कब प्राप्त होगी? जीवन काल के 41 ईयर से आपके जीवन में स्थिरता आनी शुरू हो जाएगी, संतुष्टि की प्राप्ति होनी शुरू हो जाएगी और आप अपने जीवन काल में प्रोग्रेस शुरू करना कर लेंगे और 45वें वर्ष में पूरा भाग्योदय हो जाएगा।
तीसरा आपने लिखा है, अध्यात्म से लगाव बहुत है आपको, पर कंसिस्टेंसी का अभाव है। निश्चित तौर पे जब गुरु खराब होता है तो कितने भी आपका लगाव हो, एक साथ नहीं कर पाते हैं। कहीं ना कहीं ध्यान भटकना, एकाग्रता की कमी होना, ये सारी चीज़ें आती हैं। आपने एक और चीज़ लिखी है, साइकोलॉजी में काफ़ी आपको रुचि है, क्या उसकी प्रैक्टिस करना लाभदायी होगा? निश्चित तौर पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन कुछ चीज़ों का आप ध्यान रखें। जीवन में जो मैं एक दिनचर्या आपको दे रहा हूँ उसका आप पालन करेंगे तो निश्चित ही आपको बड़ा लाभ होगा। अब कुछ और चीज़ों पे चलते हैं। आपकी हथेली में बहुत कुछ है वैसे, लेकिन थोड़ा समय का भी हमारे पास वो रहता है। यहाँ पे देखेंगे तो इस प्रकार से झुक रहा है। धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी दिखाई दे रही है। ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति निश्चित तौर पे समर्पण की भावना रहेगी। कैसी भी परिस्थिति जीवन में आ जाए, ईश्वर से विश्वास नहीं डगमगाएगा। ये उंगली यहाँ से ठीक है, लेकिन यहाँ पे टिप इसका इस तरफ झुकता हुआ दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है जीवन में बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में सफलता मिलेगी और जीवन में कई बार भागा दौड़ी का काम भी करना पड़ेगा। यहाँ पे ये उंगली अगर हम देखते हैं तो पूरी तरह से झुक रखी है आपकी इस उंगली की तरफ। निश्चित रूप में यश पाने की इच्छा है, नेम फेम पाने की इच्छा बहुत ज़्यादा है और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए इस, इसकी इच्छा भी बहुत ज़्यादा है। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ ज़रूर कहूँगा, ये सोने की अंगूठी दिख रही है। जब बृहस्पति खराब हो तो सोना धारण नहीं करना चाहिए, ऐसे में दिक्कतें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं और कम होने का नाम नहीं लेती हैं। तो अगर सोना कहीं भी धारण किया है अपने शरीर में, सोने को निकाल दें। कोई अंगूठी में कोई रत्न पहना है, पत्थर पहना हुआ है, तो उसको चांदी की अंगूठी में पहने, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अभी ढाई से तीन वर्षों तक सोना ना पहने। यहाँ पे देखेंगे तो दोनों उंगलियां ये बराबर हैं, दोनों मिडिल फिंगर से छोटी हैं। धन और यश की भूख है, पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत ज़रूरी हो गया है और अभी मात्र लक्ष्य भी यही दिखाई दे रहा है। सबसे छोटी उंगली की अगर हम बात करें तो यहाँ पे पूरी तरह से झुक रखी है इस उंगली की तरफ। यकीन मानिएगा धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा रहेगी और आगे चलकर उसमें बड़ा फायदा भी होगा। यहाँ पे देखेंगे इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रही है, यहाँ तक नाखून बढ़ाएं, लाभ होगा।
नहीं तो मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रख रखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में कमी रहेगी। इस कमी को दूर करने के लिए इसका नाखून जरूर बढ़ाएँ। एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व रहेगा। ये अब बहुत अच्छा है और बहुत अच्छे इंटेलिजेंट व्यक्ति हैं, शार्प माइंडेड हैं और नॉलेज जीवन में बहुत अच्छी रहेगी और आगे चलकर इसका बहुत बड़ा लाभ होगा। एक ब्रांड बनकर उभरेंगे, ये निश्चित तौर पे दिखाई दे रहा है। और वो खास समय है आपके जीवन का इकतालीसवें वर्ष से, ये क्लियर है। और अपने जीवन में थोड़ा सा जो है चीज़ों को पकड़ के चलें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। यहाँ पे देखेंगे, ये अगर हम देखें तो ये भौतिक स्तर को बहुत अच्छा दिखा रहा है, लेकिन बीच में राहु पे तिल आ गया है। कहीं ना कहीं जीवन में पीड़ा देता है, कार्यों को खराब करता है। जैसे संतति होती होती आप कह रहे हैं ना छः साल में तीन बार खराब होगी, ये राहु के कारण ही है। और प्लस राहु की स्थिति, तो सारी चीज़ों को ये जो है बहुत ज़्यादा खराब करता है और डिप्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है, ठीक है ना। वंश को आगे नहीं बढ़ने देता है और इसमें माइंड जो है बहुत बेकार हो जाता है। तो इसका भी मैं उपाय दे रहा हूँ। फिर यहाँ से जा रही है ये रेखाएं, तो इसका लाभ आपको इकतालीसवें वर्ष से होगा और भाग्य साथ देगा। फोर्टी वन ईयर से कोई कार्य नहीं रुकेगा, कहीं ना कहीं से जो है चीज़ें हो जाएंगी, आपका कार्य चल जाएगा। फिर पैंतालीसवें वर्ष में जो है पूर्ण भाग्योदय है, बहुत शानदार चीज़ें हैं। फिर जो है छप्पन वर्ष के बाद बुढ़ापा बेहतरीन दिखाई दे रहा है, लेकिन अभी चालीसवें वर्ष तक थोड़ा सा जो है आपको उतार चढ़ाव, कठिनाइयाँ जरूर भोगनी पड़ेंगी। तो उपाय करें, ईश्वर की शरणागति जाएं तो लाभ होगा। शुक्र के बारे में हम बता चुके हैं। निम्न मंगल देखें, ज़्यादा उठ गया है तो थोड़ा सा क्षण क्षण भंगुर वाला गुस्सा रह सकता है। तो इसको ठीक रखने के लिए मंगल को आपको दिव्य सूर्य क्रिया करनी है, उसमें इसका उपाय दूंगा। ऊपरी मंगल बहुत अच्छा है तो एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, कोई भी आपसे मिलेगा कंफर्टेबल फील करेगा। बृहस्पति के बारे में हम बात कर चुके हैं। शनि की स्थिति देखें तो सुबह उठने में थोड़ा आलस्य रह सकता है, इसको ठीक रखें। यहाँ पे मछली का चिन्ह है तो निश्चित रूप से व्यक्ति अनुशासन में रहने वाला रहेगा और कहीं ना कहीं जो है रहस्यमय विद्याओं का भी जानकार रहेगा। सूर्य पर्वत पे दो जो है रेखाएं दिखाई दे रही है। और जीवन रेखा अगर हम देखते हैं तो इस प्रकार से जो है मणिबंध में जा रही है जीवन रेखा और उसकी सहयोगी रेखाएं। तो निश्चित रूप से ऐसे व्यक्ति का जो भाग्योदय होता है वो विदेश में जाकर होता है और विदेश में मल्टीनेशनल कंपनी में बड़े पद पे, बड़ी, बहुत बड़ी सैलरी में ऐसा व्यक्ति जीवन में बहुत आगे बढ़ जाता है। ये मैंने देखा है प्रैक्टिकल रूप से और यही आपकी हथेली में दिख रहा है। यहाँ पे देखेंगे तो बुध बहुत अच्छा है, बुध का लाभ मिलेगा। चंद्रमा थोड़ा खराब है तो चंद्रमा के मैं उपाय दे रहा हूँ, थोड़ा सा जो है चंद्रमा को ठीक करना बहुत जरूरी है। संतति की अगर हम बात करें मेन रूप से और करियर और धन की अगर बात करें तो संतति का लाभ तो जरूर होगा, लेकिन नेगेटिव ऊर्जा निकलने पे, जो पितृदोष है उसको खत्म करने पे होगा, निश्चित तौर पे होगा। और एक से ज़्यादा है ये भी बता दो मैं। बाकी वैज्ञानिक युग है, आप अपने हिसाब से चीज़ों को कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये आपकी हथेली है, अभी थोड़ा जैसा भी है लेकिन भाग्य बहुत अच्छा है। ये मैंने पहले भी बता दिया, केतु के कारण आप जीवन में शानदार स्थिति को पहुंचेंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।